नमस्कार दोस्तों, PhoneHINDI की इस नई वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Oppo Reno 7 Pro and Oppo Reno 8 Pro के बीच एक डिटेल Comparison और देखेंगे कि दोनों फ़ोन में से आपको किस फ़ोन में बेहतर फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोनों ही फ़ोन के डिज़ाइन से। दोस्तों सबसे पहले बात करें Oppo Reno 7 Pro की डिज़ाइन की, तो इसके बैक पर आपको फ्लैट डिज़ाइन देखने को मिलता है। इसके अलावा कलर चेंजिंग डिज़ाइन भी इसके बैक पर आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों जैसे ही आप सनलाइट में ले जाते हो आपको बैक पर कलर चेंज होता हुआ दिख जाएगा। इसके अलावा बैक पर आपको ट्रिपल रियर camera सेटअप देखने को मिलता है जो कि काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में है और कैमरे के चारों ओर आपको रिंग लाइट भी देखने को मिलेगी। अब इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात कर तो इसका बैक मेटल का बना हुआ है और बैक पर आपको पांडा ग्लास की प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। फ्रेम की बात कर तो फ्रेम पर आपको एल्यूमिनियम देखने को मिल जाता है। अब बात करें Oppo Reno 8 Pro के डिज़ाइन की, तो दोस्तों इसके बैक पर आपको कर्व डिज़ाइन के साथ साथ ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलता है। कंपनी का कहना है कि यह गोल्डन रेशियो के साथ आने वाला पहला फ़ोन है जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम एंड अट्रैक्टिव लगता है। इसके बैक पर आपको मेटल एंड फ्रेम पर भी आपको मेटल ही देखने को मिलती है। तो दोस्तों डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों फ़ोन आपको प्रीमियम एंड बेहतर देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो Oppo Reno 7 Pro में आपको 6.55 इंच की full HD plus AMOLED screen मिलती है जो कि 90 हर्ट्ज़ के रेफ्रेश रेट और 400 PPI के साथ आती है। इसके डिस्प्ले पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। अब बात करें Oppo Reno 8 Pro की डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.7 इंच की full HD plus AMOLED screen मिलती है। इसमें भी आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रेफ्रेश रेट और 400 PPI देखने को मिलती है। तो दोस्तों दोनों फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो दोनों में आपको अमेजिंग कलर देखने को मिलेंगे। शार्प कलर के साथ आपको डिस्प्ले दोनों की काफ़ी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेगी। लेकिन Comparison वाइज आपको Reno 8 Pro की डिस्प्ले में थोड़ी बेहतर स्मूथनेस देखने को मिलेगी, क्योंकि Reno 8 Pro में आपको 120 हर्ट्ज़ का रेफ्रेश रेट देखने को मिलता है जो कि 90 हर्ट्ज़ के रेफ्रेश रेट से थोड़ा सा बेहतर है। इसके अलावा reno 7 pro की तुलना में इसमें आपको बड़ी डिस्प्ले भी मिलती है, जिसके चलते viewing angle Reno 8 Pro का थोड़ा सा बेहतर देखने को मिलेगा as compare to Reno 7 Pro। अब दोस्तों दोनों फ़ोन की वेट एंड थिकनेस की बात करें तो reno 7 Pro में आपको 180 ग्राम का वेट एंड 7.5 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। तो वहीं Reno 8 Pro में आपको 183 ग्राम का वेट एंड 7.3 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कोई बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, फिर भी Reno 8 Pro थोड़ा सा स्लिम देखने को मिलता है। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के कैमरास की बात करें तो सबसे पहले बात करें Reno 8 Pro की, तो इसके बैक पर आपको ट्रिपल रियर camera मिलता है जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी camera मिलता है जो कि एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ आता है। 8 मेगापिक्सल का इसमें आपको अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है जो कि एफ टू पॉइंट टू अपर्चर के साथ आता है और तीसरा camera आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है।
इसके रियर कैमरे से आप 4K तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके अलावा कैमरे के साथ आपको एक एलईडी फ्लैश का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अब बात करें reno 7 pro के कैमरे की, तो इसके बैक पर भी आपको ट्रिपल रियर camera सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी camera मिलता है जो कि एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ आता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है जो कि एफ टू पॉइंट टू अपर्चर के साथ आता है, और 2 मेगापिक्सल का इसमें भी आपको मैक्रो लेंस मिलता है। इसके रियर कैमरे से भी आप 4K तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके अलावा दोनों ही फ़ोन में आपको जायरो ई आई एस का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के सेल्फी camera की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी camera देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों camera के मामले में दोनों फ़ोन आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों दोनों फ़ोन में आपको सेम camera फीचर्स देखने को मिलते हैं। अब चलते हैं दोनों फ़ोन के हार्डवेयर की ओर, देखते हैं किस फ़ोन का हार्डवेयर आपको बेहतर देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करें Oppo Reno 7 Pro के हार्डवेयर की, तो दोस्तों इसमें आपको डायमेंसिटी 1200 मैक्स ऑक्टा कोर सीपीयू मिलता है, माली जी सेवेंटी सेवन इसमें आपको जीपीयू मिलता है। एंड्रॉयड 11 के साथ यह कलर ओएस 12 पर रन करता है। अब बात करें Oppo Reno 8 Pro के हार्डवेयर की, तो इसमें आपको डायमेंसिटी eight one double zero octa core CPU मिलता है, माली जी छः सौ दस इसमें आपको जीपीयू मिलता है। एंड्रॉयड 12 के साथ यह कलर ओएस 12.1 पर रन करता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको हार्डवेयर के मामले में reno 8 pro थोड़ा सा बेहतर यानी कि फास्ट देखने को मिलता है as compare to Reno 7 Pro। इसके अलावा दोनों के एन टू टू स्कोर की बात करता हूँ, यहाँ पर भी आपको reno 8 pro में एन टू टू स्कोर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है as compare to 7 pro। दोस्तों दोनों फ़ोन के स्टोरेज एंड प्राइस की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको बारह जीबी की रैम एंड दो सौ छप्पन जीबी का स्टोरेज मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो reno 7 pro आपको पैंतीस हज़ार रुपये में मिल जाता है, तो वहीं reno 8 pro का प्राइस पैंतालीस हज़ार रुपये, लेकिन ऑफर के तहत ये आपको बयालीस या तैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास में मिल जाता है। तो दोस्तों स्टोरेज के मामले में तो दोनों फ़ोन आपको सेम देखने को मिलते हैं, लेकिन प्राइस के अकॉर्डिंग Oppo Reno 8 Pro काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस देखने को मिलता है। अब दोस्तों दोनों ही फ़ोन के कुछ अदर्स फीचर्स की बात करें तो दोनों ही फ़ोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। दोनों ही में आपको डुअल स्पीकर का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इसके अलावा दोनों ही में आपको एनएफसी भी देखने को मिल जाती है। लेकिन दोस्तों दोनों ही फ़ोन में से आपको किसी में भी three point five M M jack देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों अदर्स फीचर्स के मामले में भी दोनों फ़ोन आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन की बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है। reno 7 pro में आपको पैंसठ वाट की फास्ट Charging मिलती है, तो वहीं reno 8 pro में आपको 80 वाट की फास्ट Charging देखने को मिलती है।
तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको reno 8 pro काफ़ी ज़्यादा फास्ट देखने को मिलता है as compare to 7 pro। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को हम यहीं पर विराम देते हैं। फिर भी ओवरऑल कहें तो यहाँ पर आपको reno 8 pro थोड़ा बेहतर देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें आपको थोड़ी बेहतर डिस्प्ले मिलती है, बेहतर हार्डवेयर मिलता है एंड यूनिक डिज़ाइन भी इसमें आपको देखने को मिलती है। फिर भी दोस्तों आप कमेंट करके बताएं कि आपको इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर देखने को मिलता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।